देश में बैंकों की कमी के चलते लोगों के आर्थिक विकास के लिए सरकार द्वारा पत संस्थाओं के माध्यम से एक स्वर्णिम कल्पना सजाई गई थी, जिसके चलते राज्य में भारी संख्या में सैकड़ों पत संस्थाओं का निर्माण किया गया। लेकिन अनेक पत संस्थाओं ने सरकार की अच्छी सोच पर पानी फेरते हुए गरीब और साधारण निवेशकों की वर्षों की मेहनत की जमा लाखों करोड़ों की पूंजी को बर्बाद कर डाला और दीनहीन जिंदगी से शान शौकत की जिंदगी में स्वयं की जिंदगी को तब्दील करने के बाद अब ऐसी पत संस्थाओं के संचालक मौज की जिंदगी जी रहे हैं और उनकी पत संस्थाओं में निवेश करने वाले अब अपनी रकम वापस पाने के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। गोंदिया जिले के तिरोड़ा में एक पत संस्था के अनेक संचालक अभी जेल में जमानत के लिए तरस रहे हैं, जबकि उनसे जिनको राशि लेना है वो अपनी मेहनत की कमाई वापस पाने के लिए दर दर की ठोकरें खाते हुए आंदोलन की राह पर हैं। तो वहीं दूसरी ओर गोंदिया में भी एक और ऐसी पत संस्था है जिसने गरीब और साधारण निवेशकों के लगभग चार करोड़ पाँच लाख रुपए पिछले दो साल से डकार लिए हैं और निवेशकों को उनकी राशि लौटाने के लिए जहां इस संत नरहरी पत संस्था के संचालक मैं तो तैयार हूं, मेरा दूसरा संचालक कुछ नहीं दे रहा, कह कह कर घुमा रहे हैं। वहीं इन भ्रष्ट संचालकों के संरक्षक, सहायक निबंधक और रामनगर पुलिस बने हुए हैं, जिनके द्वारा त्वरित कार्रवाई नहीं कर और ऑडिट में सब कुछ साफ हो जाने के बाद भी एफआईआर और कड़ी कार्रवाई संचालक सदस्यों के खिलाफ नहीं कर रहे हैं, जिसका परिणाम है कि संत नरहरी पत संस्था के संचालक सदस्य अब उल्टे निवेशकों के सामने उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता के दावे कर रहे हैं। गोंदिया में निवेशकों के चार करोड़ पचास लाख रुपए के लगभग का भुगतान निवेशकों को नहीं किए जाने वालों में एक बड़े निवेशक और पत संस्था के एजेंट भास्कर रामभाऊ कायरकर, तुषार करंडे, संतोषी थानेकर, गौतम ने जग प्रेरणा को बताया कि हमने पूरी ईमानदारी से लोगों के पैसे पत संस्था में जमा कराए, जिसकी हमारे पास लिखित पासबुक और उसकी कॉपी हमने बैंक में जमा की है। लेकिन संचालकों से जब हम बात करते हैं तो उसमें से कुछ संचालक अब यह कहते फिर रहे हैं कि हम संचालक नहीं हैं, लेकिन जब पत संस्था का चुनाव होता है तो सरकारी अधिकारी वहां मौजूद रहता है। अधिकारी ने इनका चुनाव करवाया और जिनके नाम रिकॉर्ड में दर्ज है अब वो जिम्मेदारी से भागने का प्रयास कर रहे हैं। पत संस्था के एजेंट भास्कर रामभाऊ कायकर ने कहा कि पिछले दो साल से हमें घुमाया जा रहा है, लोग हमें अपनी राशि के लिए परेशान कर रहे हैं। किसी के घर में बेटी की शादी है तो कोई बीमारी से परेशान है, फिर भी बुरे वक्त पर काम आने के लिए जो रकम पत संस्था में लोगों ने जमा की थी अब वो पाने के लिए उन्हें बार-बार हमारे दरवाजे पर चक्कर लगाना पड़ रहा है, जबकि संचालक में देने तैयार हूँ, बाकी लोग तैयार नहीं, कह कहकर बेवकूफ बनाने का काम कर रहे हैं।
एजेंट रामभाऊ भास्कर कायकर ने कहा कि मेरे माध्यम से लगभग 60 लाख रुपए संत नरहरी पत संस्था के ऊपर बकाया है। यदि अब तुरंत हमारा पैसा नहीं लौटाया गया तो मैं सरेआम फांसी लगा लूंगा और मेरी मौत के जिम्मेदार सभी संचालक, सदस्य, सहायक निबंधक और रामनगर पुलिस के थानेदार रहेंगे, जो कि हमारी शिकायत पर संचालकों के खिलाफ अपराध दर्ज कर उनको गिरफ्तार नहीं कर रहे हैं। पत संस्था के बुजुर्ग एजेंट रामभाऊ भास्कर कायकर और अन्य एजेंटों ने बताया कि पत संस्था के संचालक प्रवीण प्रमोद ढोमने समेत कालिका शंकर चक्रवर्ती, प्रकाश बाबूराव वड़ीचार, पंकज सुरेश वंजारी, विजय मानिकराव करंडे, नितेश दरियाव विसेन, दिनेश नंदलाल टेकाम, बब्बन राव केशव राव रोकड़े, संजय परसराम खांडेकर, पंकज विश्वनाथ मेश्राम, अनीशा चंद्रकांत ढोमने, ज्योति रामभाऊ सोनवाने, वैशाली सदानंद रांगडाले में से अधिकांश की आर्थिक स्थिति बहुत साधारण थी। लेकिन 2009 से 2017 तक जबकि पत संस्था में लोगों के करोड़ों निवेश किए गए, जिसके बाद सबने अपने बड़े-बड़े मकान बना लिए और करोड़पति बन गए, जबकि उसके बाद 2018 में फिर चुनाव हुए, जिसमें प्रवीण प्रमोद ढोमने, कालिका शंकर चक्रवर्ती, पंकज सुरेश, नितेश दरियाव बिसेन, बबन राव केशव राव रोकड़े, योगेश विश्वनाथ मेश्राम, अनिशा चंद्रकांत ढोमणे, अपर्णा नीरज करंडे, लेखराम पतिराम चनाप, दर्शन किशोर देशभ्रतार, यह जो संचालक लोग हैं जिन्होंने सामान्य निवेशकों के करोड़ों करोड़ों रुपए का गबन कर अन्य प्रॉपर्टी सोना चांदी खरीद रखी है, इन सभी की सीआईडी जांच होनी चाहिए और संचालक जिन्होंने अपने नाम कुछ ना कर अपने परिवार अपने रिश्तेदारों के नाम से बड़े-बड़े निवेश किए हैं, इसकी भी संपूर्ण जांच हो। संत नरहरी पत संस्था के अभी तक 2009 और 2018 में सभी संचालकों पर एमपीआईडी कानून के तहत कार्रवाई कर ग्राहक संरक्षण कानून के अंतर्गत कार्रवाई कर जब तक गरीब लोगों के पैसे नहीं मिलते तब तक इनको जमानत न देते हुए इनके द्वारा गत वर्षों में अर्जित की गई संपत्ति की नीलामी कर संपूर्ण राशि निवेशकों को लौटाई जानी चाहिए। रीऑडिट के नाम पर एजेंट और निवेशकों को घुमाने का काम किया जा रहा है। गौरतलब है कि पिछले 12 महीने से पत संस्था कार्यालय में ताला लगाकर कर्मचारी और संचालक रफू चक्कर हो गए हैं। इसकी शिकायत सहायक निबंधक और रामनगर पुलिस स्टेशन में 17 फरवरी 2020 को की गई थी, लेकिन लगभग 10 माह बीत जाने के बाद भी अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अनेक लोग एक साथ पुलिस थाने में रिपोर्ट करने पहुंचे, शिकायत की। उसके साथ ही सहायक निबंधक के पास और डीडीआर के पास भी अनेक मर्तबा शिकायत की गई, लेकिन री ऑडिट के नाम पर एजेंट और निवेशकों को घुमाने का काम किया जा रहा है, जिससे यह समझ में आ रहा है कि अपने किसी स्वार्थ की पूर्ति के चक्कर में सहायक निबंधक और डीडीआर द्वारा संत नरहरी पत संस्था के संचालक को बचाने का प्रयास किया जा रहा है। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।
Studio.